हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Anuradha, a health care professional, और आप देख रहे हैं Anuradha Care channel. बहुत सारे महिलाएं प्रेगनेंसी के लिए ट्राई करते हैं और वो Pregnant होने के लिए रिलेशन में भी रहते हैं, लेकिन काफ़ी लंबे समय तक ट्राई करने के बाद भी वो Pregnant नहीं हो पाते हैं। और उनके Pregnant ना होने के पीछे एक अहम वजह यह है कि वो ये नहीं जानते हैं कि महीने के कौन से दिनों में उनको रिलेशन रखना, क्योंकि एक महिला का मासिक चक्र में कुछ ऐसे पर्टिकुलर दिन होते हैं, अगर उन्हीं दिनों में एक महिला रिलेशन में रहती हैं तो ही जाकर वो Pregnant हो सकती हैं, जिन दिनों को कि हम फर्टाइल विंडो बोलते हैं या फिर फर्टाइल डेज बोलते हैं। जनरली हर महिला का जो पीरियड साइकिल लेंथ है वो डिफरेंट होता है, लेकिन अगर एक महिला का जो पीरियड साइकिल लेंथ है वो 28 से लेकर 32 दिन होता है तो उसे हम नॉर्मल मानते हैं। और ये जो मासिक चक्र हम पीरियड के पहले दिन से ही गिनते हैं। सो अगर आपका पीरियड साइकिल लेंथ 28 से लेकर 32 दिन में आता है तो आपका जो ovulation यानी कि आपका जो एग रप्चर वो 14 से लेकर 16 दिन के अंदर ही होता है। अगर आपका पीरियड थोड़ा सा इरेगुलर है यानी कि एक दो दिन ऊपर नीचे हो जाता है तो आप ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं जैसे कि आपका नेक्स्ट ड्यू डेट से जस्ट 14 डेज पहले ही आपका एग रप्चर होता है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अंडा फटने के बाद यानी कि ovulation होने के बाद कब आप Pregnant हो सकते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जिस दिन ही आपका एग रप्चर होता है या फिर ovulation होता है, अगर उसी दिन ही आप रिलेशन में रहेंगे तो ही जाकर आप Pregnant हो सकेंगे, क्योंकि आपका जब एग रप्चर होता है यानी कि जिस दिन भी रप्चर होता है वो एग आपके शरीर में लगभग 12 से लेकर 24 आवर्स तक जीवित रहता है। तो अगर इस दौरान उसको स्पर्म मिल जाता है तभी जाकर फर्टिलाइजेशन सक्सेसफुल होता है और तभी जाकर आप Pregnant हो सकते हैं। लेकिन आपका जो पार्टनर का स्पर्म है वो आपके शरीर में लगभग पाँच दिन तक जीवित रह सकता है यानी कि सर्वाइव कर सकता है। सो, अगर आप आपके ovulation के पाँच दिन पहले भी रिलेशन में रहते हैं तो भी आपका पार्टनर का जो सेल है वो आपके रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में मौजूद होता है। तो जब भी आपका ovulation होता है तो वो तुरंत ही आकर आपके एग को फर्टिलाइजेशन करने में समर्थ होता है। तो इसीलिए ovulation के पाँच दिन के पहले, ovulation के दिन और ovulation के एक दो दिन बाद तक हर दिन या फिर हर दूसरे दिन अगर आप रिलेशन में रहते हैं तो मैक्सिमम चांस ये होता है कि आपका पार्टनर का स्पर्म या फिर सेल आपके रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में मौजूद हो। क्योंकि रफली हम कैलकुलेट करते हैं कि आपका ovulation 14 से 16 डे पर होता है, लेकिन एग्जैक्टली हम ऐसा नहीं बोल सकते हैं कि कब आपका एग रप्चर होता है। लेकिन जब भी रप्चर होगा वो 12 से लेकर 24 आवर्स तक सर्वाइव करेगा। सो, इसीलिए अगर ovulation के पाँच दिन के पहले और एक दो दिन के बाद आप कंटिन्यूसली रिलेशन में रहें तो आपके रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में आपका पार्टनर का सेल या फिर स्पर्म ऑलवेज अवेलेबल रहेगा। तो जब भी आपका ovulation होगा या फिर एग रप्चर होगा तुरंत ही वो फर्टिलाइजेशन हो सकता है। इसीलिए ovulation day के पाँच दिन पहले और ovulation day और ovulation day के बाद एक दो दिन को हम इस छः सात दिन को हम फर्टाइल विंडो बोलते हैं या फिर फर्टाइल डेज बोलते हैं।
और जनरली ये आपके पीरियड के दसवें दिन से लेकर बीसवें दिन में ही होता है। तो सो, अगर आप जल्द से जल्द Pregnant होना चाहते हैं तो आपके पीरियड का स्टार्टिंग दिन को डे वन मान के चले और आपके पीरियड के दसवें दिन से लेकर बीसवें दिन तक हर दिन या फिर हर अल्टरनेट डे रिलेशन में रहिए, तो आपका Pregnant होने का चांस बहुत गुना बढ़ जाएगा। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ। तब तक के लिए stay healthy and stay happy.